Hey guys, good morning, welcome to Pihoo TV. Friends, आज मैं आपके साथ इस kurti ke daman ka design share करने वाली हूँ। इससे पहले मैंने इसके बैक नेक और इसके plazo ki cutting और स्टिचिंग का वीडियो भी आपके साथ शेयर किया है और इन फ्यूचर इसके फ्रंट नेक और बाजू के डिज़ाइन का वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। kurti ke daman पे cutwork बनाने के लिए हमने जो शेप ड्रॉ करनी है उसको कट करने के लिए ढाई इंच बाय एक इंच का एक बुकरम का पीस लिया है। इसे सेंटर से मोड़ते हुए रखेंगे और बंद साइड की तरफ आधा इंच पे एक निशान लगाना है और इसमें आधी कर्व ड्रॉ कर लेनी है, क्योंकि ये डबल में है। जब इसको ओपन करेंगे तो ये पूरी कर्व हो जाएगी और इस पर कट कर लेंगे। अब ये जो पैटर्न मिला है इसको रखते हुए हमने सारी शेप्स ड्रॉ कर लेनी है। ये पेस्टिंग पेपर का पीस लिया है, आप चाहो तो बुकरम भी ले सकते हो। इसकी चौड़ाई डेढ़ इंच ली है और लंबाई जितनी आपकी कुर्ती की स्लिट तैयार है यानी चाक तैयार होंगे उससे एक से डेढ़ इंच आप ज़्यादा लंबाई ले लीजिए। इसके एक किनारे पे आधा इंच पे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये आधा इंच पे मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी है। इस पेपर के एक एंड पे पहले हमने एक आधा इंच पे निशान लगा लेना है और उसके बाद ये जो पैटर्न कट किया है इसे ऐसे रखते हुए आगे शेप्स ड्रॉ कर लेनी है। इस तरह से पूरे में हमने शेप्स नीचे तक ड्रॉ कर लेनी है। इसमें मैंने पूरे में शेप्स ड्रॉ कर दी हैं और जो एक्स्ट्रा था हमारा पेपर लंबाई की तरफ वो यहाँ पे एक्स्ट्रा हमारा बच गया है। अब जैसे जैसे हमने पैटर्न ड्रॉ किया है वैसे वैसे कट कर लेंगे। इससे पहले भी मैंने kurti ke daman का ऐसा डिज़ाइन बना के दिखाया हुआ है, लेकिन उसके मैंने बॉटम पे नहीं बनाया था, जस्ट स्लिट्स पे बनाया था। अगर आप देखने में इंटरेस्टेड हो तो उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां से देख सकते हो। पूरे में कट करने के बाद अब कुर्ती से मैचिंग कपड़ा लेंगे और कपड़े की उल्टी साइड पे इसे रखते हुए पेस्ट कर लेना है। और ये जो कपड़े की चौड़ाई है ये लगभग दो इंच ली है मैंने। अगर आपकी पेस्टिंग वाली बुकरम नहीं है तो आप इसे ऐसे कच्ची silai लगाते हुए फिक्स कर सकते हो। पेस्ट इसे मैंने कर लिया है। अब इसके इस किनारे को ऐसे मोड़ते हुए कच्ची silai लगा लेंगे और जहाँ से ये पैटर्न स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे हमने सीधी सीधी लाइन ऐसे एक ड्रॉ कर लेनी है। दोनों एंड्स पे ऐसे हमने मार्क कर लेना है। ऐसे मैंने टोटल छः स्ट्रिप्स रेडी की हैं, तीन आगे वाले पैनल के लिए और तीन पीछे वाले पैनल के लिए।
इतना करने के बाद मैंने कुर्ती ली है और कुर्ती में फिटिंग की सिलाई दोनों तरफ की लगा दी है और यहाँ पे सिलाई ख़त्म हुई है तो मैंने यहाँ पे ऐसे निशान लगा दिया है। अब जितना भी आपने स्लिट्स को फोल्ड करने के लिए मार्जिन रखा है उस पर ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लीजिए। मेरा दो इंच के करीब मार्जिन है जो कि मैंने चाक मोड़ने के लिए रखा था। इसी तरह से इस साइड पे भी निशान लगा लीजिए। ऐसे ही जितना बॉटम फोल्डिंग के लिए मार्जिन रखा है उस पर भी निशान लगा लेना है। मैंने लगभग एक इंच के करीब बॉटम फोल्डिंग मार्जिन छोड़ा हुआ है। तो ऐसे सब तरफ मार्क करने के बाद हमने इसको ऐसे फोल्ड करना है, जहाँ तक निशान लगाया है उतना फोल्ड कर लेंगे दोनों तरफ से और इस पर प्रेस की हेल्प से क्रीज बना लेंगे। ऐसे ही नीचे वाले पैनल के भी स्लिट्स को मोड़ते हुए प्रेस कर लेंगे। ऐसे मैंने दोनों पे प्रेस कर ली है। अब ये मैं एक पैनल हटा रही हूँ और मैं आपको एक पैनल पे डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी। ऐसे ही सेम दूसरे पैनल पे भी बनेगा। ये जो क्रीज है इसको मैं हल्का हल्का हाईलाइट कर रही हूँ और ये जो निशान मैं अभी लगा रही हूँ ये कुर्ती की सीधी साइड पे आ रहे हैं, क्योंकि पहले मैंने कुर्ती उल्टी करते हुए रखी हुई थी और ये अभी इस पैनल की सीधी साइड पे ऐसे हाईलाइट हो रहा है। ऐसे ही इसके बॉटम पे भी जो मार्जिन है इसको भी मैं यहाँ पे निशान लगा लूँगी। इतना करने के बाद ये रेडी किया हुआ पैटर्न लेंगे और इस पे ये जो हमने लाइन ड्रॉ की थी आधे इंच पे इस लाइन को और ये जो क्रीज की हाईलाइट है इन दोनों को एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करते हुए रखना है, यानी एक दूसरे के ऊपर बिल्कुल मिलाते हुए रखना है और ऐसे ऐसे पैटर्न के साथ साथ स्टिच लगाना है। इसी तरह से बॉटम वाले को भी रखेंगे और इस साइड में भी ऐसे ही सेम रख लेना है। इनको सिलना कैसे है तो चलिए मैं आपको मशीन पे सिलते हुए बताती हूँ। अब ये जो पैटर्न पे निशान लगा रखा है इस निशान को जहाँ कुर्ती की फिटिंग की सिलाई ख़त्म हो रही है इस निशान से लगभग क्वार्टर इंच यानी दो पॉइंट के करीब नीचे की तरफ रखना है। ऐसे रखते हुए और इन दोनों लाइंस को ओवरलैप करते हुए फिर सिलना है। पहले मैं इसको ऐसे रखते हुए कच्ची सिलाई लगाते हुए फिक्स कर लूँगी ताकि जब हम इस पे पक्का सिलें तो आगे पीछे ना हो और हमारा बिल्कुल परफेक्ट सिले। इस साइड में हमने इसको कच्चा सिलते हुए ऐसे इसके साथ अभी अटैच कर लिया है। ऐसे ही इस साइड का भी मैं कच्चा सिलते हुए अटैच कर लूँगी। सेम ऐसे ही रखेंगे। तो यहाँ पे ये फिटिंग की सिलाई ख़त्म हो रही है। इसके नीचे क्वार्टर इंच के करीब छोड़ते हुए उसके बाद इसको रखते हुए कच्चा सिलते हुए यहाँ पे फिक्स कर लेंगे।
ये दोनों स्लिट्स पे हमने इसको अटैच कर लिया। अब ऐसे ही बॉटम वाला भी मैंने ये रख लिया है और इसको भी कच्चा सिलते हुए यहाँ पे फिक्स कर लूँगी। जैसे मैंने आपको रखते हुए दिखाया सेम वैसे ही रखा है। अब ये बॉटम वाला भी अटैच करने के बाद अब ये जो बॉटम वाला साइड है इसमें हमने ऐसे शेप दे देनी है। ये देखिए मैंने कर्व्स को इस तरह से शेप दे दी, दोनों कर्व्स को एक जगह पे ऐसे ज्वाइन कर दिया। इसी तरह से इस साइड में भी इसको शेप दे देंगे। तो आपने अपने अकॉर्डिंग इसमें ऐसे अच्छे से शेप दे देनी है। और इस पैटर्न पे पक्का स्टिच लगाते वक्त यहाँ इन कॉर्नर्स पे इसी चौक की मार्किंग पे सिलना है। अब इसमें पूरे में पक्का स्टिच लगाने लगी हूँ मैं। तो ये देखिए ये जो फिटिंग की सिलाई है और ये जो पैटर्न है पेपर का ये किनारा है, ये बिल्कुल इस फिटिंग की सिलाई के पास ऐसे आना चाहिए। यानी जो हम पेपर पे सिलाई लगाएंगे वो बिल्कुल फिटिंग की सिलाई के पास आनी चाहिए। जैसे हम पाइपिंग अटैच करते हैं बिल्कुल फिटिंग की सिलाई के पास करते हुए, वैसे ही सेम इसको भी अटैच कर लेना है। ये देखिए मेरा बिल्कुल फिटिंग की सिलाई के पास ऐसे स्टिच आया है, आपका भी ऐसे ही आना चाहिए। और पैटर्न का हल्का हल्का किनारा दबाते हुए सिलाई लगानी है। ये स्टिच लगाते हुए मैं यहाँ नीचे कॉर्नर पे आ गई हूँ। तो ये देखिए ऐसे मैंने इसी मार्किंग के ऊपर इस पे स्टिच लगा लेना है। इसकी तीनों साइड्स में मैंने इसको स्टिच कर लिया है। अब ये जो हमने स्टार्टिंग का जो ये पैटर्न का कट है, यहाँ पे हमने बिल्कुल सीधा सीधा इसको एक कट लगा लेना है, सिलाई से दूर रखते हुए, सिलाई नहीं कटनी चाहिए। और इस पूरे पैटर्न में हमने क्वार्टर इंच के करीब कपड़ा छोड़ते हुए बाकी कपड़े की ट्रिमिंग कर देनी है। इस डिज़ाइन को बनाते वक्त बिल्कुल ध्यान से पहले ही आप पैटर्न को बड़े अच्छे से स्टिच कीजिएगा, यानी बिल्कुल सीधा करते हुए कपड़े को। अदरवाइज़ अगर इसमें कोई गड़बड़ हो गई तो आपकी कुर्ती ख़राब हो सकती है। ये मैंने सभी साइड से कपड़े को ट्रिम कर दिया है। इस तरह से ट्रिम करने के बाद अब यहाँ पूरे पैटर्न में नोचेस देने हैं। तो सिलाई से दूर रखते हुए पूरे में नोचेस दे देंगे। यहाँ कॉर्नर पे नोच ज़रूर देनी है, सिलाई नहीं कटनी चाहिए। ऐसे ही यहाँ नीचे भी मैंने नोचेस इसमें दे दिए हैं। अब ये जो कच्ची सिलाई लगाई थी इसे फिक्स करने के लिए इसे हटा देंगे। तो मैंने ये सिलाई हटा दी है। अब इसको ऐसे पलटते हुए सीधा कर लेंगे। पूरे को पलटने के बाद इस पे प्रेस करते हुए ले लेंगे।
इस पे मैंने प्रेस कर ली है और आप देख सकते हो कितने अच्छे से cutwork हमारा निकल के आया है। इसकी उल्टी साइड में बाद में हमने तुरपाई करनी है यहाँ पे, लेकिन अभी मैं यहाँ पे कच्ची silai लगा रही हूँ क्योंकि इस पे मैंने लेस अटैच करनी है। तो अगर हम silai लगाते हुए इसे फिक्स कर लेंगे तो लेस अटैच करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। पूरे में मैंने ये silai लगा दी है। अब ये इसकी सीधी साइड है कुर्ती की और इस पर अटैच करने के लिए मैंने प्लाजो से मैचिंग लेस ली है। इस लेस को यहाँ इसके नीचे ऐसे रखते हुए स्टिच करना है और ये जो यहाँ पे फिटिंग की silai ख़त्म हुई है, इस silai से लगभग एक इंच हमने इसको लेस को ऊपर की तरफ रखना है ऐसे। ऐसे रखते हुए सिल लेंगे। स्टार्टिंग में स्टिच को हल्का सा पक्का कर लेंगे और कपड़े के किनारे किनारे पे silai लगा लेंगे। ये पूरे में मैंने लेस को अटैच कर लिया है। अब यहाँ मैं इस पे तुरपाई करूँगी बाद में। आप चाहो तो इस silai के साथ साथ क्वार्टर इंच के गैप पे एक स्टिच और लगा सकते हो। I hope friends आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिलता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.